Hello everyone, welcome to the BYJU'S Exam Prep. Dear learners, आज का मेरा ये शॉर्ट सेशन जो है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पर है और वो टॉपिक है कि CSIR NET 2024 की यदि आप preparation कर रहे हैं और अपनी स्ट्रैटेजी आप इस तरह से रखना चाहते हैं कि आपका स्कोर जो है वो 160 से ऊपर जाए, तो उसके लिए आपको किन बातों का ध्यान रखना है वो सारी चीज़ें हम आज के इस शॉर्ट सेशन में डिस्कस करने वाले हैं। तो जितने भी एस्पिरेंट्स जून 2024 के लिए फाइट कर रहे हैं उनके लिए ये सेशन बहुत हेल्पफुल होगा। तो सबसे पहले हम अपने टारगेट को यदि हम देखें तो स्टूडेंट्स अभी लास्ट एग्जाम जो दिसंबर वाला साइकिल कंप्लीट हुआ है उसमें अगर हम जेआरएफ की बात करें, जेआरएफ के लिए जो कट ऑफ गई थी वो अनरिजर्व्ड कैटेगरी में 59% गई थी। इसी तरह से बाकी सब कैटेगरीज में आप डिक्रीज देख सकते हो। ईडब्ल्यूएस में 51.50 गई थी, ओबीसी में 51 गई थी, एससी में 39.25, एसटी में 30.50 एंड पीडब्ल्यूडी में ये 25% गई थी। ये अब तक की बहुत हाईएस्ट जो परसेंटेज गई है उसमें अब की बार गया है 59 का मतलब अगर हम ऑलमोस्ट 60 माने तो इट मीन्स 200 में से आपको 120 मार्क्स का स्कोर अगर आप लाते हो तब आप जेआरएफ क्लियर करते हो, यानी कि ये एक कट ऑफ है। बाकी स्टूडेंट जिनके जेआरएफ क्लियर हुए हैं उनके मार्क्स इससे भी बहुत ज़्यादा आए हैं। तो स्टूडेंट्स जिस तरह से पुराना ट्रेंड हम देखते आ रहे हैं, लगातार आपकी कट ऑफ्स राइज हो रही हैं, तो इसको देखते हुए ये लग रहा है कि अगर आपको बहुत सेफ जोन में चलना है, बहुत अच्छी रैंक लानी है, मतलब टॉप अगर आप सोचते हो कि मैं 2025 में अपनी एआईआर रैंक लेकर आए, तो हमें अपना टारगेट और बहुत आगे बनाना पड़ेगा। और उस टारगेट को अचीव करने के लिए किन बातों का ध्यान रखना है वो हम आज के सेशन में डिस्कस करेंगे। इसी तरह से बाकी सभी सब्जेक्ट्स की कट ऑफ्स को भी आप यहाँ पर देख सकते हो कि इस साइकिल में जेआरएफ के लिए क्या रही। अगर मैं एलएस के लिए बात करूं तो केमिकल साइंसेज में अनरिजर्व्ड कैटेगरी में असिस्टेंट प्रोफेसर या एलएस कैटेगरी में कट ऑफ थी 53.10, ईडब्ल्यूएस में 46.35, ओबीसी में ये रही 45.90, एससी में 35.32, एसटी में 25, 27.45 एंड पीडब्ल्यूडी में यहाँ पे ये थी 25। तो इस तरह से यहाँ पर एलएस और जेआरएफ दोनों में ही आपने टारगेट देखा कि यदि आप जेआरएफ कब निकालने की स्थिति में हो और यदि आपके 120 प्लस नंबर आ रहे हैं। डेफिनेटली अपकमिंग जो नेट होंगे अगर इस तरह से ही हमें हाइक देखने को मिल रही है तो उसमें ये टारगेट और हमें आगे का रखना पड़ेगा। तो अब कैसे हमारी स्ट्रैटेजी होनी चाहिए कि हम एक अच्छा स्कोर लेकर आ सकें। तो स्टूडेंट सबसे इम्पॉर्टेंट ज़रूरी होता है पॉइंट, सबसे पहले ये डिसाइड करो कि आपको क्या चीज़ें पढ़नी है। आपके पास एक बहुत परफेक्ट study plan होना चाहिए कि इस प्लानिंग के अकॉर्डिंग आपके पास जितना टाइम है, जैसे एट प्रेजेंट अगर हम बात करें तो हमारे पास 3 मंथ्स हैं, तो इस थ्री मंथ में हमें अपना सिलेबस कैसे कवर करना है, जैसे हमारे पास अभी मार्च है, then we have April, then we have May and then we have June, right. अब हमें ये चीज़ डिसाइड करनी है कि इस ड्यूरेशन में हमें अपने कॉन्सेप्ट्स जो बिल्डअप करने हैं उसके लिए क्या-क्या चीज़ें कहाँ से पढ़नी है। सेकंड पॉइंट होता है कि what to study and what to skip. देखिए, बहुत सारे टॉपिक्स कह दीजिए या यूनिट्स कह दीजिए, उनकी वेटेज बहुत ज़्यादा होती है। कुछ ऐसे टॉपिक्स होते हैं जो हार्डली कभी पूछे जाते हैं, तो वो जो स्क्रूटनिंग करनी है, वो जो बाइफर्केशन करना है कि हमें क्या चीज़ें पढ़नी है और क्या नहीं पढ़नी है, वो हमारा बिल्कुल माइंड क्लियर होना चाहिए। जितनी कॉन्सेप्ट आपको पढ़ने हैं, थ्योरी पोर्शन कवर करना है, वो इस दौरान आप कर लीजिए, मैक्सिमम आप यहाँ तक कवर कर लीजिए। उसके बाद बहुत इम्पॉर्टेंट, मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो रोल रहता है वो आपके पी वाई क्यूज़ का है। देखिए, आइडियली तो हम ये चीज़ कहते हैं कि आपको नियर अबाउट टेन इयर्स के पी वाई क्यूज सॉल्व करने हैं, मगर अगर आप में से कोई एस्पिरेंट्स इस बार ही फर्स्ट टाइम दे रहे हैं और अभी आपको थ्री मंथ का ही टाइम मिल रहा है, तो आप कोशिश करें फाइव इयर्स के पी वाई क्यूज़ को करके जाने के लिए। और अगर आप पहले से तैयारी कर रहे हैं तो आपको एटलीस्ट टेन ईयर्स के पी वाई क्यू सारे सॉल्व करने हैं, उनकी बार बार प्रैक्टिस करनी है, जो चीज़ें नहीं आ रही हैं उनको अच्छे से मिस्टेक्स को देखना है दोबारा। प्रॉपर गाइडेंस के थ्रू आप पढ़ाई करें, क्योंकि कई बार ये होता है कि सेल्फ स्टडी में हमारे साथ दिक्कत ये हो जाती है कि क्या चीज़ें पढ़नी है, क्या स्किप करनी है, या कंसिस्टेंसी नहीं आ पाती। वो सारी चीज़ें हमारे कहीं ना कहीं एक हर्डल पैदा करती है हमारी तैयारी में। तो आप किसी मेंटोरशिप के अंडर, गाइडेंस के अंडर, किसी से पूछते हुए, सलाह लेते हुए, उनसे पूरी बात पूछते हुए आप अपनी तैयारी को कीजिए। नेक्स्ट पॉइंट इंपॉर्टेंट जो हर स्टूडेंट के लिए होता है, दैट इज़ टाइम मैनेजमेंट। हम वही पेपर अपने घर पे बैठ के आराम से सॉल्व कर लेते हैं, बट जब एग्जामिनेशन हॉल में जाते हैं बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है स्टूडेंट्स को कि उनका क्वेश्चन पेपर ही कंप्लीट नहीं होता। वो कहते हैं कि ये क्वेश्चंस हमें आते थे बट हमने पार्ट सी के अंदर इतना टाइम लगा दिया कि हम बी और ए को कवर ही नहीं कर पाए। तो स्टूडेंट्स, मॉक टेस्ट देने का यही एक फ़ायदा होता है कि आपको टाइम मैनेजमेंट आ जाता है, आपको कितने क्वेश्चंस कितने टाइम में करने हैं वो सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी। तो मॉक टेस्ट देके आप टाइम मैनेजमेंट को बहुत अच्छे से करें, सेल्फ इवैल्यूएशन करें, जो गलतियां आपने कर ली हैं उनसे सीखें। नेक्स्ट मॉक टेस्ट जब आप देने जाएं तब तक वो सारी गलतियां आपकी क्लियर हो जानी चाहिए।
इसी तरह से एग्ज़ाम तक बहुत ज़रूरी है कि आप अपनी मोटिवेटेड स्टेट में रहें, राइट। स्टे मोटिवेटेड, कॉन्फिडेंस के साथ तैयारी करें, क्योंकि अगर आप खुद से ही हार गए, खुद ही आपने सोच लिया कि ये एग्ज़ाम बहुत मुश्किल है, हम नहीं कर सकते, तब तो वैसे ही आपको सक्सेस नहीं मिल सकती। मगर खुद अगर आप पॉजिटिव रहते हैं, कॉन्फिडेंस के साथ तैयारी करते हैं, तो आपको जस्ट आपको तीन स्टेप करने हैं। सबसे पहले कॉन्सेप्ट बिल्डअप कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए और फिर PYQs एंड मॉक टेस्ट दीजिए। आपका स्कोर जो है वन, वन सिक्सटी से भी ज़्यादा आराम से आ सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। मगर प्लानिंग के साथ, फुल स्ट्रैटेजी के साथ, PYQs की प्रैक्टिस के साथ और मल्टीपल रिवीजन के साथ अगर आप तैयारी करेंगे तो you can score this much. तो ये एक शॉर्ट सेशन आप लोगों को थोड़ा सा मोटिवेट करने के लिए था, कॉन्फिडेंट करने के लिए था कि आपने सब पढ़ा हुआ है, बस अब उसको अच्छे से रिवाइज करें और PYQs को करते हुए अपने टेस्ट सीरीज से अपने आप को सेल्फ इवैल्यूएट करें। So this is all for this session. Thank you so much learners. Have a great day.